Friends welcome back to another amazing video और आज मेरे सामने खड़ी है एक अमेजिंग गाड़ी। ये उसी गाड़ी की चाबी है जिसमें आपको लॉक अनलॉक और ये लाइट्स के लिए मिल जाता है और ये बूट के लिए मिल जाएगा। और लोगो तो देख के पहचान ही गए होगे, हमारे देश का लोहा टाटा हैरियर। और ये हैरियर का एडवेंचर प्लस ए वेरिएंट आपको मिल जाता है। काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट आपको मिलेगा। इसके अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा Features मिलते हैं नॉर्मल एडवेंचर से। और अगर आप इसके Features के बारे में बात करते हैं तो एडास वगैरह मिल जाएगा, 360 कैमरा आपको मिल जाता है, फुल्ली एलईडी लाइट्स मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं जो इसके अंदर Features आपको मिलते हैं वो आपको नॉर्मल गाड़ी से कुछ अलग ही मिलते हैं। और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और कलर भी अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है देखने में और काफ़ी ज़्यादा जो है एक अट्रैक्टिव कलर लग रहा है। मतलब ये कलर ऐसा है ना, इसको लो मेंटेनेंस कलर कहा जाता है, ग्रे कलर है। ग्रे में क्या है, ज़्यादातर मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं होती। जैसे ब्लैक कलर कभी भी आप निकलते हैं तो हमेशा कपड़ा मारना पड़ता है, हमेशा जो है उसको क्लीन रखना पड़ता है जब भी आप बाहर जाएंगे, और थोड़ी देर बाद जो है वो भी गंदा हो जाता है। लेकिन ये ऐसा कलर है कि अगर आप इसको एक दिन भी चमकाते नहीं है ना तो ये उसी कलर को जो है मेंटेन करके रखता है। बहुत ही ज़्यादा शानदार कलर मिल जाता है। अब गाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सारे Features के बारे में बताऊंगा, सारे जितने भी इसके अंदर स्पेस आपको मिलता है उसके बारे में बताऊंगा, इसके On-road pricing के बारे में बताऊंगा, सारी एक जो चीज़ें हैं वो एक इसी वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो लास्ट तक जरूर देखना, लास्ट तक मैं इसके जो है On-road pricing भी आपको बताऊंगा, कितना On-road pricing इस गाड़ी का पड़ जाता है। मैंने आपको दिखा दी कि आपको एज यूजुअल जो टिपिकल जो है टाटा की चाबियाँ मिलती हैं वैसे ही आपको मिल जाती है, दोनों ही की कोई फ़र्क आपको ज़्यादा मिलेगा नहीं। सामने की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ अगर आप सामने की साइड देखोगे तो कुछ इस तरीके का पूरा ही जो है फ्रंट मिल जाता है। बहुत ही ज़्यादा शानदार लग रहा है। ये फुल्ली कनेक्टेड लाइटें मिल जाती है। अभी फ़िलहाल गाड़ी अंदर से ऑन है तो ये आपको जो है इंडिकेटर वाला पोर्शन जो है ये भी डी आर एल्स के फॉर्म में जल रहा है। और अगर आप ये देखते हैं तो ये भी आपका जो है पूरा ही डायनेमिक तरीके से जो है वर्क करता है। आगे आपको जो है पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। यहाँ अगर आप देखोगे तो आपको जो है दो पार्किंग सेंसर्स आपको आगे मिल जाते हैं। ये आपको जो है एक पार्किंग सेंसर यहाँ और एक यहाँ मिल जाता है। आगे आपको जो है 360 का एक कैमरा मिल जाएगा, लोगो आपको मिल जाता है, रेडार मिल जाता है। नीचे का फिनिश अगर आप देखोगे तो एक अलग फिनिश आपको मिल जाती है, एक डिफरेंट कलर इसके अंदर यूज़ किया गया है। जो इसके अंदर आपको यहाँ कलर आपको यूज़ मिलेगा वही आपको यहाँ भी कलर यूज़ मिलता है। अगर हम बात करते हैं प्रोजेक्टर लाइट्स आपको मिल जाती है, नीचे आपको दो क्यूबिक लाइट्स आपको मिल जाएगी, प्रोजेक्टर बेस्ड विंड कर्टन मिल जाता है। पूरा ही सेक्शन जो है पियानो ब्लैक फिनिश का यहाँ यूज़ किया हुआ है। स्ट्रिप आपको पियानो ब्लैक फिनिश की मिल जाती है। बीच में आपको स्पेस मिल जाता है एयर इनटेक के लिए। फ्रंट प्रोफाइल कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा एक ब्रॉड देखने में लगता है। और अगर आप देखेंगे व्हील्स तो व्हील्स कुछ इस तरीके के आपको मिल जाते हैं। काफ़ी बड़े व्हील्स आपको इसके अंदर मिलेंगे। सेक्शन की अगर हम बात करते हैं, जो सेक्शन आपको इसके अंदर मिलेगा 235 60 आर 18 इंचेस का सेक्शन मिल जाता है। ये पूरा ही अलॉय मिल जाता है। लेकिन अगर आप इस पार्ट को देखते हैं, ये पार्ट आपको प्लास्टिक ही मिलेगा। और व्हील का जो साइज है काफ़ी अच्छा खासा यूज किया गया है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं एक व्हील का पूरा ही एक साइज होता है और गाड़ी के जो साइज के साथ जो है व्हील का साइज काफ़ी मैच करता है। जो साइड का लुक है कहीं ना कहीं भरा भरा सा देखने में लगता है। हैरियर का पूरा बैच मिल जाएगा। O R V M fold and fold electronic way में होते हैं। पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाएगा और कैमरा आपको यहाँ साइड में मिल जाएगा। पडल लैम्प्स आपको नहीं मिलते हैं। रिक्वेस्ट सेंसर आपको यहाँ मिल जाएगा, बॉडी कलर ही मिलता है। पीछे भी आपको जो है डिस्क आपको प्रॉपर मिल जाएगा और ये कुछ आपको लुक मिल जाता है। देखने में काफी शानदार लग रहा है। ऊपर आपको जो है रूफ रेल्स मिल जाते हैं मैट ब्लैक फिनिश में। पियानो ब्लैक फिनिश का ट्रीटमेंट, पैनारोमिक सनरूफ आपको मिल जाती है और गाड़ी का कलर भी काफी ज्यादा शानदार है। और अगर आप इस कलर को लेते हैं तो लो मेंटेनेंस कलर आपको ये मिलता है, मतलब ज्यादा मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ती और काफी ज्यादा खूबसूरत भी लगता है देखने में। ज़्यादा इसको मेंटेन करने का ऐसा नहीं है कि रोज़ ही कपड़े मारो, रोज़ ही इसको जो है साफ़ करो। देखने में भी अच्छा लगता है और गंदा होने के बाद भी उतना गंदा लगता नहीं है। तो ज़्यादातर लोग जो है इसी कलर में गाड़ी को प्रेफर करते हैं। लेकिन इस कलर में गाड़ी की जो कहीं ना कहीं एक ब्रॉडनेस है, एक बल्की लुक है, वो कहीं ना कहीं दब सी जाती है। लेकिन एक लो मेंटेनेंस कलर की वजह से एक ये फ़ायदा हो जाता है कि एक काफ़ी शानदार आपको जो है एक कलर मिल जाता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। वाइपर्स अगर आप देखते हैं तो आपको जो है प्रीमियम वाइपर्स इसके अंदर यूज़ किए गए हैं, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छे वाले वाइपर होते हैं। नॉर्मल गाड़ियों में जो है चीप क्वालिटी के यूज़ होते हैं, लेकिन इसमें आपको काफ़ी अच्छे खासे जो है क्वालिटी के वाइपर मिल जाते हैं। यहाँ अगर आप देखेंगे तो रेडार आपको मिल जाता है एडास के लिए। अगर आप बी पिलर देखते हैं तो पियानो ब्लैक फिनिश में मिलेगा। यहाँ अगर आप देखते हैं तो एक क्वार्टर पैनल मिल जाता है, काफी शानदार लग रही है देखने में पीछे से। स्पॉइलर आपको प्रॉपर मिल जाएगा, अच्छा लग रहा है देखने में। हाई माउंट स्टॉप लैंप और यहाँ वॉशर आपको मिल जाएगा। अगर आप देखेंगे वाइपर डिफॉगर दोनों ही चीजें आपको यहाँ प्रॉपर मिल जाएगी। पीछे कैमरा आपको मिल जाएगा, नंबर प्लेट के लिए एलईडी लाइटें मिल जाती है, हैरियर का बैज आपको मिल जाएगा। पीछे का जो टेल गेट है आपको इलेक्ट्रॉनिक वाला नहीं मिलेगा, मैनुअल ही मिलेगा। और अगर आप यहाँ देखते हैं कुछ इस तरीके की लाइटें मिल जाती है और फुल्ली एलईडी बेस पे आपको मिलेगी। और अगर आप देखेंगे कनेक्टेड लाइटें इसके अंदर आपको मिल जाती है। पीछे के लिए फॉग लैम्प्स मिल जाएंगे, रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, विंड कर्टन आपको मिल जाएगा। यहाँ आपको सेंसर्स मिल जाते हैं। यहाँ अगर आप देखेंगे ये भी जैसा कि फ्रंट में आगे यूज़ किया हुआ है वैसे ही आपको जो है पीछे भी फिनिश मिल जाएगा। मैट फिनिश है, अच्छा लग रहा है देखने में। As compare to black, black क्या है थोड़े दिनों में वाइट सा पड़ जाता है, लेकिन ये कलर जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में और गाड़ी को जो है थोड़ा सा एक स्पोर्टी टच देने की भी कोशिश करता है। सेंसर्स आपको मिल जाएंगे। सेंसर अगर आप देखेंगे एक दो आपको पीछे सेंसर्स मिल जाते हैं और साइड में कहीं सेंसर आपको नहीं मिलेगा। और जो डायमेंशंस है गाड़ी के काफ़ी ज़्यादा शानदार दिए गए हैं। इसके अंदर आपको जो डायमेंशन मिलते हैं वो नॉर्मल जो पहले हैरियर आती थी डायमेंशंस मिलेंगे। डायमेंशंस में आपको जो है कोई भी फ़र्क नहीं मिलेगा, चाहे अगर आप चौड़ाई की बात करते हैं, चाहे अगर आप इसकी हाइट की बात करते हैं, वहीं अगर आप बात करते हैं इसकी लंबाई की तो वहाँ भी आपको कोई इतने फ़र्क नहीं पड़ेगा। में चलते हैं तो यहाँ रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिल जाएगा। और डोर ट्रिम की अगर हम बात करते हैं तो फुल्ली डबल टोन में आपको जो है डोर मिल जाता है। यहाँ पावर विंडो से कंट्रोल मिल जाते हैं। Auto down, auto down function इसके अंदर आपको नहीं मिलेगा, ऑटो डाउन ऑटो फंक्शन। और अगर आप देखेंगे तो यहाँ अगर आप देख पा रहे होंगे तो ब्लैक कलर में आपको जो है फुल्ली लेदराइट फिनिश मिल जाता है और हल्का सा मेटेलिक फिनिश में आपको जो है डोर ओपन मिल जाएगा।
यहाँ अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको अलग स्पेस मिल जाता है बॉटल के लिए और अलग आपको जो है अम्ब्रेला होल्डर वगैरह भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा। वहीं अगर आप बात करते हैं सीटों की तो मैनुअल एडजस्टमेंट मिल जाता है, हाइट एडजस्टमेंट मिल जाएगा, लेदराइट सीटें इसके अंदर मिल जाती है। अगर आप स्टिचिंग देखते हैं तो हल्का सा इंटीरियर को जो है मैच करने के लिए यहाँ आपको हल्का सा जो है ऑरेंज फिनिश आपको मिल जाएगा या कहीं ब्राउन फिनिश आपको यहाँ मिल जाएगा। पुश बटन स्टार्ट मिल जाता है, एम्बिएंट लाइटें वगैरह मिल जाती है। बाकी चीज़ें इंटीरियर में एक बार चलते हैं फिर बताता हूँ। आ चुके हैं जी इंटीरियर में और इंटीरियर के अंदर क्या कुछ चीज़ें इसके अंदर मिल जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देखोगे एम्बिएंट लाइटिंग प्रॉपर आपको मिल जाएगी। डिस्प्ले आपको थोड़ा छोटा मिलता है क्योंकि इसके अंदर जो बेजल्स हैं आपको थोड़े बड़े इसके अंदर जो है मिलेंगे। और अगर आप इसके अंदर Features की बात करते हैं तो एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों ही चीज़ें इसके अंदर चल जाती है। वायरलेस तरीके से इसके अंदर चल जाएगी और इसके अंदर जो है 360 कैमरा भी काफ़ी अच्छी तरीके से जो है काम करता है। अगर आप देखते हैं तो कुछ इस तरीके से वर्क करेगा, काफ़ी शानदार लग रहा है देखने में, काफ़ी अच्छे तरीके से जो है ये वर्क भी करता है। बाकी अगर आप स्टीयरिंग की बात करते हैं, राइट बॉटम स्टीयरिंग आपको मिल जाएगा, फुल्ली लेदराइट फिनिश के साथ मिल जाता है, एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके का जो है स्टीयरिंग व्हील देख पा रहे होंगे, फुल्ली इल्यूमिनेटेड जो है लोगों के साथ, और ये आपको जितने भी कंट्रोल्स हैं वो भी आपको इल्यूमिनेटेड मिलते हैं। ये बटन्स का भी वर्क करते हैं, काफ़ी शानदार जो है स्टीयरिंग का लगता है। और अगर आप स्टीयरिंग की बात करते हैं, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ही तरीके से जो है ये एडजस्ट हो जाते हैं। और अगर आप देखेंगे यहाँ आपको जो है पेडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं, क्वालिटी काफ़ी अच्छी खासी यूज़ की गई है, वाइपर्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ अगर आप देखते हैं तो यहाँ आपको लाइट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। क्लस्टर आपको कुछ इस तरीके का मिल जाएगा, काफ़ी शानदार क्लस्टर है, फुल्ली आपको डिजिटल क्लस्टर इसके अंदर आपको मिल जाता है। मीडिया, नेविगेशन वगैरह, नोटिफिकेशंस, सेटिंग्स, ट्रिप इन्फॉर्मेशन और ड्राइवर असिस्ट वगैरह चीज़ें आपको यहाँ मिल जाती हैं। अगर आप एडास के लिए कोई गाड़ी देख रहे थे, एडास वाली गाड़ी देख रहे थे और कम बजट के साथ, तो काफ़ी अच्छा खासा प्रोडक्ट रहने वाला है। बाकी अगर आप इसके अंदर नेविगेशन वगैरह रन करते हैं, जैसे कि अगर आप Android Auto, Apple CarPlay run करते हैं, तो यहाँ आपको प्रॉपर जो है वायरलेसली तरीके से जो है आपको इसके अंदर शो करेगा। और अगर आप देखोगे तो डुअल टोन में आपको जो है इसका पूरा ही इंटीरियर मिल जाता है, जो one of my favourite colour इसके अंदर यूज़ किया हुआ है। अगर आप देखेंगे तो हल्का सा ब्राउनिश जो है कलर इसके अंदर यूज़ किया गया है और मेरे को काफ़ी सही लग रहा है क्योंकि टॉप मॉडल में थोड़े से जो है डार्क डार्क चीज़ें जो है यूज़ की गई है। लेकिन इसके अंदर अगर आप स्टिचिंग भी देखते हैं तो यहाँ आपको ब्राउनिश कलर की स्टिचिंग मिल जाती है। ये पूरा ही लेदराइट फिनिश मिल जाएगा। और अगर आप इसको देखते हैं तो ये भी आपको जो है काफ़ी एक वुडन फिनिश में अच्छा लगता है देखने में, काफ़ी एक प्रीमियम फिनिश इसके अंदर आपको मिल जाती है। यहाँ आपको कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं एसी से रिलेटेड और ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल जाएगा। डुअल जोन नहीं है ये। और अगर आप यहाँ देखते हो तो ये टाइप सी मिल जाता है, यूएसबी सॉकेट मिल जाता है और यहाँ आपको वायरलेस चार्जर मिल जाता है। यहाँ आपको जो है ड्राइव मोड मिल जाता है, यहाँ से आप ड्राइव मोड्स को जो है यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं।
Lift mode is activated.
यहाँ से आपको जो है एक पावर मोड मिल जाता है, एक इको मोड मिल जाता है। आपको जो है कुछ इस तरीके का गियर शिफ्टिंग मिल जाएगा, पी आर एन डी, और इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिल जाता है, ऑटो होल्ड मिल जाएगा, पियानो ब्लैक फिनिश का ट्रीटमेंट यहाँ यूज़ किया हुआ है। अब फिंगरप्रिंट और स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा इसके अंदर आते हैं, अगर आप देखोगे ना तो यहाँ आपको प्रॉपर नज़र आ रहे होंगे। तीन पॉकेट्स इसके अंदर मिल जाते हैं और टाटा का खुद का इसके अंदर परफ्यूम भी रखा गया है। इस तरीके के आपको जो है स्पेस मिल जाएगा। यहाँ अगर आर्मरेस्ट देखते हैं, यहाँ भी स्टिचिंग आपको जो है हल्की सी ब्राउनिश मिलती है। यहाँ भी कुछ स्पेस मिल जाएगा। यूएसबी और टाइप सी मिल जाता है, बारह वाट का सॉकेट और ये कूल्ड आर्मरेस्ट वाला स्पेस आपको इसके अंदर मिल जाएगा। फुल्ली लेदराइट सीटें इसके अंदर मिल जाती है और अगर आप यहाँ देखते हैं तो एक अच्छा खासा स्पेस आपको मिल जाता है। काफ़ी शानदार लग रहा है। ऊपर भी आपको स्पेस मिलेगा, नीचे भी स्पेस मिलेगा, एक अंदर लाइट भी आपको मिल जाती है और डैशबोर्ड का लुक कुछ इस तरीके का आता है। और अगर हम यहाँ देखते हैं तो कोई भी स्पीकर का सेटअप आपको यहाँ नहीं मिलेगा। आईआरवीएम आपको जो है एक मैनुअल बेसिस पे मिलेगा। यहाँ आपको ऊपर जो है ये रेडार दिया हुआ है, जैसा कि मैंने बाहर आपको दिखाया था। और यहाँ अगर आप देखोगे तो यहाँ आपको सनरूफ से रिलेटेड कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ लाइट्स मिल जाएगी आपको और ये एलईडी बेस्ड लाइटें हैं। यहाँ आपको जो है एयर बैग ऑन है नहीं है वो सारी चीज़ें यहाँ आपको शो करता रहेगा। यहाँ अगर आप देखोगे तो यहाँ आपको कोई भी टिकट होल्डर वगैरह नहीं मिलेगा। यहाँ अगर आप देखते हो तो यहाँ आपको कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। वहीं अगर आप इधर देखोगे तो पूरी ही पैनोरामिक सनरूफ आपको मिल जाएगी, ये कर्टन आपको मिल जाएगा। और वहाँ अगर आप देखोगे तो वहाँ भी एक एम्बियंट लाइटिंग का जो है इस्तेमाल किया हुआ है और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में। वहीं अगर हम देखेंगे तो ये पूरा ही स्पेस आपको इसके अंदर मिल जाएगा। डोर वगैरह मैंने आपको दिखाई दी है, यहाँ से O R V M fold unfold आप कर सकते हैं। और अगर आप वो देखेंगे तो वो रेडार दिया हुआ है, वहाँ से आप जो है चीज़ें चेक कर सकते हैं। अगर वहाँ से कोई गाड़ी जाती है तो आपको जो है वहाँ इन्फॉर्म कर देगा, आपको जो है अलर्ट कर देगा। की बात कर लेते हैं, यहाँ से आप जो है डोर ओपन कर सकते हैं और डुअल टोन में डोर मिल जाएगा। यहाँ कुछ पॉकेट्स मिल जाती है, कुछ स्पेस आपको यहाँ मिल जाएगा, लेदराइट फिनिश मिल जाएगा, पावर विंडो से रेड कंट्रोल मिल जाते हैं, ग्रैब हैंडल और सनशेड आपको मिल जाएगा। इंटीरियर की बात करते हो, फुल्ली लेदराइट सीटें इधर मिल जाएगी, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है, सीट बेल्ट के लिए अलग से ही एक यहाँ आपको एक सेटअप मिलता है, आर्म रेस्ट मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी क्वालिटी यूज़ की गई है दो कप होल्डर्स के साथ। और एक बार इसके इंटीरियर में बैठ लेते हैं। इंटीरियर में चीज़ें क्या क्या इसके अंदर जो है मिल जाती है। डोर एक बार मैं इसका बंद कर लेता हूँ। इसके मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है इसके अंदर। आपको जो है स्पेस नी रूम में भी काफ़ी अच्छा मिलता है, थाई सपोर्ट भी काफ़ी कमाल का मिलता है। आपको पॉकेट यहाँ मिल जाएगी। यहाँ अगर आप देखते हो तो यहाँ आपको यूएसबी और टाइप सी मिल जाता है, फ़ोन का आपको सेटअप मिल जाएगा। और अगर आप यहाँ देखते हैं फुल्ली आपको जो है डैशबोर्ड मिल जाएगा। अगर आप कभी भी आप चार्ज वगैरह करते हैं तो आप यहीं लगा सकते हैं। पॉकेट यहाँ मिल जाएगी, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, एयर बैग का बैज आपको मिल जाएगा, एडजस्टेबल सीट बेल्ट मिल जाती है, एसी वेंट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे।
अच्छे लग रहे हैं देखने में, काफ़ी शानदार। और वहीं अगर आप देखोगे तो हेडरूम आपको काफ़ी कमाल का इसके अंदर मिलने वाला है, मतलब इतना कोई इशू नहीं आता इसके अंदर। और सीट्स की अगर हम बात करते हैं तो रिक्लाइनेबल सीट इसकी नहीं मिलती है। कंफर्ट है सीटों के अंदर, काफ़ी कमाल का कंफर्ट आपको इसके अंदर मिल जाता है। पर्सनली अगर मैं अपने कंफर्ट की बात करता हूँ तो मुझे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल ये लगी है। और अगर आपकी हाइट थोड़ी और ज़्यादा भी है तो आपको इतना इशू नहीं आएगा जहाँ तक मुझे लगता है। और मेरी हाइट 5.7 है तो उसके अकॉर्डिंग भी काफ़ी कंफर्टेबली और खुला खुला इसके अंदर बैठा हूँ। और वहीं अगर आप देखोगे तो पीछे तीन लोगों के लिए अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है सीटों के अंदर। तो अगर मैं बीच में बैठने की कोशिश करता हूँ तो बीच की जो सीट है वो कंफर्टेबल है, लेकिन बीच में आपको जो है थोड़ा थंप मिल जाता है, लेकिन मेरे को नहीं लगता कितना आपको इरिटेट करेगा, क्योंकि यहाँ अलग स्पेस मिल जाता है, यहाँ भी अलग स्पेस मिल जाता है। तो चौड़ाई काफ़ी कमाल की इस गाड़ी के अंदर मिल जाती है। अब एक बार इसके बूट स्पेस की बात कर लेते हैं। स्पेस की बात करते हैं तो 445 लीटर के आसपास का बूट स्पेस मिल जाता है। और ये आपको जो है इलेक्ट्रॉनिक वाले नहीं मिलते, मैनुअली मिलेगा। पार्सल ट्रे का जो साइज़ है वो भी काफ़ी बड़ा दिया हुआ है, जिसकी वजह से जो छोटा मोटा सामान है, बैग वगैरह आप यहीं रख सकते हैं। यहाँ अगर आप देखोगे तो आपको जो है एक ह्यूमंगस स्पेस मिल जाता है, फोर फोर फाइव लीटर के आसपास का बूट स्पेस मिल जाएगा। और वहीं अगर आप नीचे देखते हो तो यहाँ आपको जो है कुछ स्पेस मिलता है। और वहीं अगर आप यहाँ देखते हो तो यहाँ आपको जो है डी ई एफ के लिए जगह मिल जाती है, यहाँ से डी ई एफ फिल आप कर सकते हैं। बाकी अगर आप देखोगे तो यहाँ आपको एक सब वूफर मिल जाता है, लेकिन इसके अंदर आपको जो है मतलब खाली मिलेगा। ये जो सब वूफर है इसके अंदर आपको कोई भी वूफर वगैरह नहीं मिलता। यहाँ अगर आप देखोगे दो किलो के लिए आपको जो है एक, आ, एक हुक मिल जाता है। यहाँ भी कोई भी अगर आपके पास बैग वगैरह है तो आप यहीं जो है हुक कर सकते हैं, पोलोथीन बैग वगैरह। और ये सारा जो है स्पेस आपको यहाँ मिल जाता है। इसका मैंने ओपन कर लिया है और एक amazing Kryotec turbo diesel engine मिल जाता है 170। और अगर आप देखेंगे इंसुलेशन प्रॉपर इसके अंदर दी गई है। 2000 सीसी का काफ़ी कमाल का इंजन मिल जाता है और जो पावर आपको निकाल के देगा अराउंड 163.67 bhp निकाल के देता है। और अगर आप टॉर्क की बात करते हैं अराउंड 350 एनएम का टॉर्क आपको निकाल के दे देता है, जिसकी वजह से एक जो ड्राइव क्वालिटी है, जो एक ओवरऑल परफॉर्मेंस है गाड़ी की, काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग हो जाती है। और कहीं भी ऐसा कोई भी पावर लैग, कहीं भी आपको ऐसा कुछ भी पावर की कमी महसूस नहीं होती है। अगर आप यहाँ देखते हैं यहाँ भी आपको कुशन वगैरह मिल जाता है साइड फेंडर के लिए। और अगर आप देखोगे यहाँ भी आपको जो है एक कुशन मिल जाता है फेंडर के लिए। इंजन इतना पैक है कि नीचे की कोई चीज़ें दिखती नहीं है और जो नीचे का भी जो पूरा ही पोर्शन है वो भी आपको पैक मिलता है, जिसकी वजह से कोई भी मड वगैरह है, कोई भी ऐसी चीज़ें हैं आपके इंजन को जो है गंदा नहीं करती है, डैमेज वगैरह नहीं करती है, तो वो एक काफ़ी अच्छी चीज़ें हो जाती है। और अगर आप इसकी माइलेज की बात करते हैं तो 15 से 16 की माइलेज हाईवे पे आराम से निकाल के देता है। और वहीं अगर आप सिटी की बात करते हैं सेवन से लेके आपको नाइन तक की जो है माइलेज आपको आराम से निकाल के दे देता है, जिसकी वजह से ऐसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर आप एक सॉफ्ट फुट ड्राइवर हैं तब तो और भी ज़्यादा निकाल के देता है। हैरियर आपको 20 तक की भी एवरेज निकाल के दे देता है हाईवेज़ पे, क्योंकि इतना ज़्यादा रिफाइंड इंजन जो है टाटा ने इसके अंदर दे दिया गया है, जिसकी वजह से थोड़ा सा जो है कहीं ना कहीं एक रिफाइनमेंट इसके अंदर आपको महसूस होती है जब भी आप इसको हाईवे पे चलाएंगे, जब भी आपको इसको जो है सिटी में चला। काफ़ी पावरफुल है, काफ़ी अमेजिंग इंजन मिल जाता है। इस गाड़ी को परचेज़ करना चाहते हैं तो इसके लिए अगर आप एक्स शोरूम की प्राइसिंग की बात करते हैं, twenty two lakh ninety six thousand rupees की एक्स शोरूम प्राइसिंग इसके अंदर पड़ जाती है। और वहीं अगर आप इसकी On-road price की बात करते हैं तो
Twenty five lakh seventy four thousand six hundred eight.
On road daily cost कर देती है। और अगर आप इस टाइप के जो है पैसे अगर आप इसके ऊपर दे रहे हैं तो आपको Features भी काफ़ी कमाल के मिलते हैं। जैसे कि अगर आपको मैंने पहले ही बताया था, आपको जो है 360 कैमरा मिल जाता है, आपको एक अमेजिंग प्रोफाइल मिल जाती है, एक अमेजिंग रोड प्रेजेंस वाली गाड़ी आपको मिल जाती है। अंदर से स्पेस बहुत ही ज़्यादा कमाल का इसके अंदर मिलता है। अगर आप पाँच लोग हो तो पाँच लोग आराम से इसके अंदर ट्रैवल कर सकते हैं, और अगर आप इसके अंदर चार लोग ही बैठ के जो है ट्रैवल करने वाले हो तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा गाड़ी ये कमाल की मिल जाती है। तो मेरे को comment करके बताना कि गाड़ी आपको कैसी लगी और ये वेरिएंट कैसा लगा। बाकी मिलते हैं एक नई अमेजिंग वीडियो के लिए। Thank for watching this video.